देश से कोरोना वाइरस महामारी को समाप्त करने के लिए वे हनुमान चालीसा का पाठ करें सांसद प्रग्या ठाकुर के इस ट्वीट पर जम कर सियासत हो रही है एक और मंत्रे विश्वास सारंग ने प्रग्या का बचा फिया तो वहीं दूसरी और कॉंग्रिस नेता एवं पूर्व मंत्री पीसी शर्मा ने जम कर निशान साधा सांसद प्रग्या सेंग ठाको ने शनिवार को कॉरोना वाइरस महामारी से छुटकारे के लिए अनूठा मंत्र दिया ठाको ने लोगों से आवाहन किया कि वेदेश से कॉरोना वाइरस की महामारी को समाप्त करने के लिए हनुमान चालीसा का पाठ करे प्रग्या ने ट्वीट किया आईए हम सब मिलकर कोरोना वाइरस महामारी को समाप्त करने के लिए और लोगों के अच्छे स्वास्त की कापना के लिए एक आध्यात्मिक प्रयास करे तो वही अब इस मामले को लेकर बीजेपी सांसद प्रग्या को ट्वीटर पर जम कर ट्रोल किया जा रहा है तो वही इस पर सियासत भी खूब हो रही है मंत्री विश्वास सारंग ने प्रग्या का बचाफ किया है तो वहीं कॉंग्रेस नेता एवं पूर्व मंत्री पीसी शर्मा ने भी जम करने शाना साधा पर कर में कोई रोक नहीं है इलाज भी कराएं और वहीं हमान चाली शाज सब्सक्राइब और अगरमान कशा थी तो खोलते इन दरों में और धर्मस्था तो खोलते हैं उनको अनुवती देते हैं हरदनों स्थल को मंदिर खुलेंगे मज्जित खुलेंगे गुर्द्वारा खुलेंगे चर्ष खुलेंगे अगर इनकी आस्ता होती तो यह केवल जैसा समय हो वेशी बात करते हैं और मैं उनसे कहना चाहता हूं कि अभी जो राशन यहां की सांसाद है वो गरीबों के पास आज भी राशन नहीं मिल रहा है उनकी जिनकी परची नहीं आई है यह जो दस दिन का लागडाउन है सब को 35-35 किलो राशन दिलवाए हो हर गरीब परिवार को आपको बता दे कि बीते महीने भोपाल में बीजे पी सांसद सादवी प्रग्या सिंग ठाकुर की तबियत अचानक बिगड़ गई थी बरहाल सादवी प्रग्या के स्ट्वीट पर देश भर में प्रतिक्रियाओं का दौर शुरू हो गया है प्योर रपोट अंपी न्यूस भोबाल